सुप्रभात बच्चों, उम्मीद है कि आप सब स्वस्थ हैं। आज हम आपके हिंदी पाठ्यपुस्तक से पढ़ाए जा रहे पाठ तीन के मात्राएँ, शब्द और वाक्य के विषय में पढ़ेंगे। पिछली कक्षा में हमने मात्रा किसे कहते हैं इसके बारे में जानकारी प्राप्त की थी और हमने यह पढ़ा था कि आ, छोटा ई, ओ, व और औ की मात्राएँ व्यंजन के पीछे लगती हैं। छोटी ई की मात्रा व्यंजन के आगे लगती है। छोटा उ, बड़ा उ और री की मात्राएँ व्यंजन के नीचे लगती हैं। ए व ऐ की मात्राएँ व्यंजन के ऊपर लगती हैं, जो कि आपकी पुस्तक पर उदाहरण के तौर पर दिया गया है। आज हम र में छोटा उ और बड़ा उ की मात्रा किस प्रकार लगती है, इससे प्रारंभ करते हैं। र में छोटा उ और बड़ा उ की मात्राएँ र के नीचे न लगकर इसके बीच में लगती हैं। जैसे यहाँ पर उदाहरण देखिए, रुक, रुई, रुपया, यहाँ पर छोटा उ का प्रयोग हुआ है। और रुमाल, रूप, रूठना, इसमें बड़ा उ का प्रयोग हुआ है और यह किस प्रकार लिखा गया है। अंग या अनुस्वार, यह बिंदु रूप में व्यंजनों से जुड़ता है। जैसे द के ऊपर बिंदी त, दंत, उसी प्रकार प, त के ऊपर बिंदी और ग, पतंग, इस बिंदी को ही अनुस्वार कहते हैं। चंद्र बिंदु या अनुनासिक, यह चंद्र बिंदु के रूप में व्यंजनों के साथ जुड़ता है। ध्यान दें, अनुनासिक स्वरों का गुण है और सदैव स्वरों के साथ ही आता है, जैसे कि दांत, हंसना इत्यादि। अह या विसर्ग कभी अकेले नहीं लिखा जाता, इसका प्रयोग हमेशा स्वरों के साथ विसर्ग के रूप में होता है, जैसे अतः, प्रातः, स्वतः इत्यादि। इसके पश्चात आ, इसे हम आगत चिन्ह कहते हैं। अंग्रेजी भाषा से आए शब्दों में वर्ण के ऊपर लगता है। इसका उच्चारण ओ के समान होता है, जैसे बॉल, मॉल, डॉक्टर, कॉलेज इत्यादि। तो बच्चों, आज हम इस पाठ के इतने ही अंश को पढ़ेंगे। आप पढ़ाए गए अंश का अभ्यास कीजिए और दिए गए अभ्यास कार्य को पूरा कीजिए। धन्यवाद।